तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यार मैंने Government Polytechnic Pune जो का जो वीडियो है पहले भी अपलोड किया हुआ है, लेकिन उसके बाद बहुत सारे लोगों के कमेंट आने लगे, सर आपने हॉस्टल के बारे में नहीं बताया, सर आपने सारे कोर्सेज़ के बारे में नहीं बताया, आपने कुछ गिने चुने कोर्सेज़ के बारे में बताया, सर आपने Cut off पूरी तरीके से नहीं बताया, आपने Fee Structure भी नहीं बताया। तो यार मुझे लगा यार ये कॉलेज तो one of most wanted college है, मतलब महाराष्ट्र में सारे ही बच्चे, लगभग सारे बच्चे चाहते हैं कि मेरा Government Polytechnic Pune में मेरा एडमिशन हो जाए तो बहुत अच्छी बात बन जाएगी। इसलिए मैंने सोचा यार इस कॉलेज के बारे में एक और डिटेल वीडियो बनता है। मतलब मैंने इस बार क्या किया है, जितनी भी पिछले वीडियो में मिसिंग पॉइंट्स थे, जितने भी मिसिंग पॉइंट्स थे सब मैंने इसमें कवर किए हैं। मतलब ये वीडियो देखने के बाद आप पूरी तरीके से जान जाओगे Government Polytechnic Pune एक क्या चीज़ है। इसका हम पूरी तरीके से बेसिक Information देखेंगे, कोर्सेज डिटेल में सारे कोर्सेज के बारे में जानेंगे, उसके बाद training and placement detail में जानेंगे इसका कैसा है, हॉस्टल का एडमिशन के बारे में देखेंगे कितने सीट्स हैं, गर्ल्स हॉस्टल का क्या सिचुएशन है, बॉयज़ हॉस्टल का क्या सिचुएशन है। कुछ गर्ल्स के भी कमेंट्स आए थे, सर गर्ल्स हॉस्टल नहीं है ऐसा हमने सुना है, तो वो भी हम क्लियर करेंगे। फ़ी का जो स्ट्रक्चर है पूरी तरीके से डिटेल में डिस्कस करेंगे। और लास्ट ईयर का Cut off मैंने कुछ ब्रांचेस के लिए बताया था, इस वीडियो में हम सारे ब्रांचेस का देखेंगे ताकि आपको पूरा आइडिया लग जाए, ठीक है। तो वीडियो में अंत तक बने रहना है। मैंने पूरी तरीके से रिसर्च करके डेटा उठाया हुआ है ऑथोराइज्ड वेबसाइट से, और इसलिए वीडियो को लाइक तो कीजिए और चैनल को subscribe नहीं किया तो कर लीजिए फटाफट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि हम हर एक कॉलेज में देखते हैं भाई, पहले बेसिक Information जो इंस्टीट्यूट का होता है वो देखना बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन ये जो वीडियो है थोड़ा स्पेशल होने वाला है। क्यों? क्योंकि कॉलेज भी स्पेशल है, ठीक है। One of the top colleges in Maharashtra for polytechnic, ठीक है, आप ध्यान में रखिए ये बात। तो आपको वीडियो अंत तक एक भी पॉइंट मिस नहीं करना है, ठीक है। ओके, इंस्टीट्यूट का नाम तो Government Polytechnic Pune है, डीटीई के पुणे रीजन में आता है, ठीक है। जैसे कि आप लोग जानते होंगे डीटीई के छः रीजन है, उसमें पुणे रीजन में आता है। हाँ, एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, ठीक है, क्योंकि Information ज़्यादा मुझे बतानी है इस कॉलेज के बारे में, क्योंकि मैं चाहता हूं कि इसके बाद आपको कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, ठीक है। तो थोड़ा लंबा भी हो जाए वीडियो यार, बेयर कर लेना और एंड तक देख लेना, ठीक है, क्योंकि ये आप ही के लिए मैं कर रहा हूँ सब कुछ। ओके, एड्रेस अगर डिटेल में आप चाहते हो तो गणेश खिंड, शिवाजी नगर, पुणे, ये एड्रेस है। डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोर्स पुणे ही है, पिन कोड भी आप देख सकते हो। ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट काफ़ी पुराना, वन ऑफ दी जितने भी कॉलेजेस पुराने हैं नाइनटीन फिफ्टीज़ में, उसमें से एक कॉलेज है नाइनटीन फिफ्टी सेवन, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा पुराना कॉलेज है।
और ईमेल आईडी यहाँ पे आप लिख सकते हो और वेबसाइट का भी एड्रेस यहाँ पे देख सकते हो, आप विजिट भी कर सकते हो। उसके बाद बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन रहता है कि कॉलेज में कैसे पहुंचना है, कहाँ पर है कॉलेज, थोड़ा कन्फ्यूजन रहता है, इसलिए ये भी मैं बताऊंगा कि कैसे कॉलेज में पहुंचे। आप महाराष्ट्र में, इंडिया में कहीं से भी आ रहे हो तो भी कॉलेज को पहुंच सकते हो। कैसे, ये मैं बता देता हूँ। मान लीजिए आप ट्रेन से आ रहे हैं तो पुणे रेलवे स्टेशन जंक्शन है, वहाँ पर उतर के आप आठ किलोमीटर ट्रैवल करके वहाँ से आगे आपको लोकल, जैसे मुंबई लोकल होते होती है वैसे पुणे लोकल पकड़ के आप शिवाजी नगर आ सकते हो, ठीक है। शिवाजी नगर एरिया में वहाँ पर कॉलेज है, ठीक है। या फिर बस से भी आ सकते हो, वहाँ से जो भी लोकल बसेस रहती हैं पुणे में वहाँ से ट्रैवल कर सकते हो, ठीक है। वहाँ से बहुत नज़दीक है, आठ किलोमीटर। और बस से अगर आ रहे हो तो शिवाजी नगर का बस स्टैंड है, वहाँ उतर के आप तीन किलोमीटर ट्रैवल कर सकते हो, बाय ऑटो भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आप फ्लाइट से आ रहे हो तो नियरेस्ट फ्लाइट सॉरी एयरपोर्ट है यहाँ पर लोहगांव का, लोहगांव पे उतर के आप 12 किलोमीटर आपको ट्रैवल करके इस कॉलेज को पहुँच सकते हो, ठीक है। तो आप कहीं से भी इंडिया में से कहीं से भी आ रहे हो तो इस कॉलेज में पहुंचना बहुत ही आसान है, क्योंकि ये सेंट्रल लोकेशन में है, पुणे के सेंट्रल लोकेशन में, क्योंकि काफ़ी पुराना कॉलेज है, नहीं पहले कॉलेज आया, बाद में पुणे धीरे धीरे ये डेवलप हुआ है, ठीक है। तो अगली बात करते हैं Government Polytechnic Pune के बारे में। हॉस्टल की इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के कमेंट में आज कमेंट आते हैं, आए हैं पिछले वीडियो पे कि सर हॉस्टल के बारे में कुछ क्लियर नहीं हुआ है, प्लीज़ क्लियर कर लीजिए। तो इसलिए मैंने ये अलग यहाँ पे इन्फॉर्मेशन डाल दी है। तो बॉयज़ हॉस्टल की पहले बात करते हैं। यहाँ पर फर्स्ट ईयर के लिए बॉयज़ हॉस्टल का इंटेक है डेढ़ सौ, सेकेंड ईयर के बच्चों के लिए सौ और थर्ड ईयर के बच्चों के लिए हंड्रेड, मतलब टोटल इंटेक हुआ साढ़े तीन सौ। साढ़े तीन सौ बच्चों को हॉस्टल है। फर्स्ट ईयर के बच्चे मतलब जो नए आएंगे एडमिशन लेके उनके लिए सिर्फ वन फिफ्टी है, ठीक है। तो ऑफकोर्स सब के सब लोग यार यहाँ पे एडमिशन लेना चाहेंगे तो मेरिट पे ही एडमिशन होगा, ठीक है। तो गर्ल्स हॉस्टल की अगर बात करते हैं तो टोटल गर्ल्स हॉस्टल का इंटेक है फिफ्टी फोर, उसमें से फर्स्ट ईयर के लिए सिर्फ अठारह है। तो यार ये थोड़ी बात मुझे अच्छी नहीं लगी है, क्योंकि लड़कियां तो जितने लड़के होते हैं उतनी लड़कियां ही होंगी, तो लड़कों के लिए ज़्यादा है और लड़कियों के लिए कम है। वो हम लड़कियों और लड़कियों में कंपटीशन नहीं कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे डेढ़ सौ और अठारह मतलब मतलब ये आसपास भी नहीं है। तो आई होप आगे जाके गर्ल्स का हॉस्टल का इंटेक भी बढ़ जाएगा। सिर्फ अठारह लड़कियां यहाँ पर रह सकती है फर्स्ट ईयर की, तो ज़्यादातर लड़कियां उनका मार्क्स भी अच्छा होगा, 95% की लड़की भी होगी दसवीं में जिसने, तो उसको भी शायद हॉस्टल नहीं मिल सकेगा, ठीक है। सेकंड ईयर के लिए अठारह है, थर्ड ईयर के गर्ल्स के लिए भी अठारह है, ठीक है। आ, तो आई होप जिन जिन लोगों ने कमेंट किया था कि हॉस्टल के बारे में बताओ, उनको ये क्लियर हो गया है। तो अब बात करते हैं हॉस्टल में एडमिशन लेने का क्राइटेरिया क्या है। हॉस्टल का इंटेक तो समझ में आ गया, ठीक है। यहाँ पे मैं पढ़ता हूँ आपके लिए। Admissions are given to the students are totally basis on merit पे ही होगा admission.
गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र के हिसाब से जो भी नोटिफिकेशन आया है उसके हिसाब से मेरिट पे हो। Hostel facilities not available for those students admit in direct second year diploma. Direct second year के जो स्टूडेंट्स है, जो आईटीआई करके या, अ, बारहवीं करके डायरेक्ट सेकंड ईयर में एडमिशन लेते हैं डिप्लोमा के, उनके लिए हॉस्टल की अवेलेबिलिटी नहीं है, ऐसा बोला है, ठीक है। Students living in area of Pune and Pimpri Chinchwad municipal corporation are not eligible for hostel admission. हाँ, ये ज़रूरी बात है क्योंकि जो आसपास रहते हैं, जो ऑलरेडी पुणे सिटी में रहते हैं या फिर पिंपरी चिंचवड़ जो, आ, उसके पास में ही सिटी है वहाँ पे रहते हैं, उनको आना जाना आसान है, इसलिए उनको हॉस्टल में रहने की ज़रूरत नहीं है, तो उनको अलाउ भी नहीं किया है, ठीक है। Those students want facility, hostel facility should be clear subjects in previous year. अच्छा, अगर आप फर्स्ट ईयर में हॉस्टल लेते हो, अगर आपका कोई, आ, फेल होते हो एक आध सब्जेक्ट में, तो अगले साल आपको हॉस्टल नहीं मिलेगा, ठीक है। इसलिए आपको, आ, पास भी होना है अगर सेकेंड ईयर में भी हॉस्टल चाहिए तो। ओके, आ, फीस स्ट्रक्चर यहाँ पे दिया हुआ है। फीस पर एनम एक साल के लिए सिर्फ जनरल कैटेगरी के लिए एक हज़ार पचास रुपये फीस है, और रिजर्व जनरल छोड़ के, मतलब ओपन कैटेगरी छोड़ के कैटेगरी में जो आते हैं अदर कैटेगरीज में, उनको जैसे कि S C N T N T O B C हो गया, साढ़े पाँच सौ रुपये फीस है, मतलब बहुत ही कम फीस में यहाँ पर आपके लिए हॉस्टल अवेलेबल है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं बहुत सारे कोर्सेज़ की लिस्ट है, काफ़ी पुराना कॉलेज है, कोर्सेज भी बहुत ज़्यादा है ऑफकोर्स, तो मैं एक एक कोर्स पढ़ देता हूँ यहाँ पे। Civil engineering, computer engineering, information technology, electrical, electronics, mechanical, metallurgical, dress design, electrical और इलेक्ट्रॉनिक्स यहाँ पे दो बार दिख रहा है। क्यों दिख रहा है मैं बताता हूँ। ये जो इलेक्ट्रिकल है ये आफ्टरनून शिफ्ट का है और ये इलेक्ट्रिकल जो है वो मॉर्निंग शिफ्ट का है। यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए भी सिमिलर चीज़ है, ये इलेक्ट्रॉनिक जो है आफ्टरनून शिफ्ट का है और ये इलेक्ट्रॉनिक मॉर्निंग शिफ्ट का है। मैं बता दूँ आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आफ्टरनून शिफ्ट और मॉर्निंग शिफ्ट क्या होता है और जनरल शिफ्ट क्या होता है। जनरल शिफ्ट नॉर्मली दस, आ, आठ नौ बजे शुरू हो जाता है कॉलेज, बराबर, जनरल शिफ्ट की अगर बात करते हैं, और तीन चार बजे तक खत्म हो जाएगा, इसको बोलते हैं जनरल शिफ्ट। मॉर्निंग शिफ्ट मतलब सुबह जल्दी सात, सात के आसपास कॉलेज शुरू हो जाएगा और बारह के आसपास आपका कॉलेज खत्म हो जाएगा हर दिन, ठीक है। और उसके बाद फिर से उसी क्लास में और बच्चे आएंगे बारह के बाद, वो छूटने के बाद आफ्टरनून शिफ्ट बोलेंगे उसको, आ, वो छः सात बजे तक शाम तक कॉलेज चलेगा, ठीक है। तो इससे होता क्या है, इंटेक बढ़ता है, ज़्यादा बच्चे एक ही कॉलेज में पढ़ पाते हैं, इसलिए शिफ्ट बनाए जाते हैं, ठीक है। तो उस पर आपको ध्यान नहीं देना है, लेकिन आपको कॉलेज को अप्लाई करने से पहले ये ध्यान में देना है, ये ध्यान में रख लो कि इलेक्ट्रिकल मॉर्निंग शिफ्ट का कोड अलग रहता है और आफ्टरनून शिफ्ट का कोड अलग रहता है, इसलिए इसलिए आपको ध्यान देना है। दो बार आप अप्लाई कर सकते हो सेम ब्रांच के लिए ऑप्शन फॉर्म भरते समय। मॉर्निंग शिफ्ट में नहीं मिला तो आफ्टरनून मिल सकता है, आफ्टरनून नहीं मिला तो मॉर्निंग मिल सकता है, ठीक है। लेकिन डिपेंड्स ऑन आपके मार्क्स कितने हैं, ठीक है, वो कट ऑफ हम आगे देखने वाले हैं, ठीक है। को एजुकेशन का मतलब होता है यहाँ पर आप लड़कियाँ और लड़के एक साथ पढ़ेंगे। और यहाँ पे सबसे पुरानी ब्रांचेस है सिविल 1957 में, 93 में कंप्यूटर शुरू हुआ, 2001 में आईटी शुरू हुआ, इलेक्ट्रिकल भी 1957 में, इलेक्ट्रॉनिक्स शुरू हुआ 1962 में, मैकेनिकल 1957 में, मेटलर्जिकल एक ब्रांच है यहाँ पर जो ज़्यादातर कॉलेजेस में अवेलेबल नहीं होती है, उसका 1962 में शुरू हुआ है और 2008 में ड्रेस डिज़ाइन शुरू हुआ और ये दो जो आफ्टरनून शिफ्ट्स है वो 2011 में शुरू हुआ है। तो टोटल इंटेक जो है 870 है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंटेक मुझे कंप्यूटर्स में दिख रहा है, आप देख रहे हो 180 और आईटी के 160, मतलब आईटी और कंप्यूटर आपको एक ही मान के चल सकते हैं, 240, ठीक है। और आईटी और कंप्यूटर में क्या फ़र्क होता है, एग्जैक्टली फ़र्क कंप्यूटर इंजीनियरिंग और Information टेक्नोलॉजी। बहुत सारे बच्चों के कमेंट आते हैं सर ये दोनों में क्या फ़र्क है, कौन सा ब्रांच हमको लेना चाहिए अगर आईटी कंपनी में जाना है या फिर, तो उसके ऊपर भी मैं वीडियो लेके आने वाला हूँ, ठीक है। तो कमेंट में बता दीजिए अगर आप वीडियो चाहते हो तो, तो मैं ज़रूर इसके ऊपर भी वीडियो लेके आऊँगा कि क्या फ़र्क है कंप्यूटर इंजीनियरिंग कोर्स और Information टेक्नोलॉजी में, ठीक है। कमेंट करना नहीं भूलना है आपको, ठीक है। ओके, तो इतने सारे cut off, सॉरी ये इंटेक है, आप यहाँ पे देख सकते हो वीडियो पॉज करके। टोटल फर्स्ट ईयर के बच्चे 870 है, ठीक है। तो अगली बात मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा training एंड placement, मतलब कॉलेज यार मोस्ट वांटेड कॉलेज है तो बहुत पुराना कॉलेज है तो कंपनियाँ भी यहाँ पे आती होंगी ऑफकोर्स, कोई यहाँ पे दोहरा नहीं है। तो कौन सी कौन सी कंपनी आती है आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, Tata consultant engineering limited, Tata project limited, Birla soft, Schneider electrical, Tata power, Expleo, K S B, L N T, Shapoorji, D X C और टाटा टेक्नोलॉजी। इतनी सारी कंपनियां पिछले साल 2021-22 में आई थी, ठीक है, मेजर रिक्रूटर्स। ओके, तो उन्होंने कितने बच्चे सिलेक्ट किए हैं ये भी देखते हैं। तो एल एन टी कंस्ट्रक्शन की अगर बात करते हैं, यहाँ पर देख सकते हो आप, कंप्यूटर इंजीनियरिंग के उन्होंने 3 बच्चे उठाए, उन्होंने इलेक्ट्रिकल के 5 बच्चे लिए, मैकेनिकल के 3, एल एन टी ने सिविल के 3 लिए, ठीक है। उसके बाद श्नाइडर इलेक्ट्रिक ने मैकेनिकल का एक बच्चा, इलेक्ट्रिकल के 6, ओके। उसके बाद टाटा प्रोजेक्ट्स के आप देख सकते हो 9, टाटा टेक्नोलॉजी ने 9, टाटा टेक्नोलॉजी मैकेनिकल के 9, टाटा पावर ने टोटल 3, शाहपुर में आ, 3 सिविल के हुए, डी एक्स सी में इलेक्ट्रॉनिक्स का एक हुआ। तो बिरला सॉफ्ट एक आईटी कंपनी है, उसमें इलेक्ट्रॉनिक्स का एक, कंप्यूटर का एक, के एस बी में 2। तो ये पढ़ सकते हो टोटल 64 बच्चे यहाँ पे कंपनी में जॉब के लिए सिलेक्ट हुए। ये कब सिलेक्शन होता है मैं आपको बता दूं, अगर आपको पता नहीं है। जैसे ही आप फाइनल ईयर में जाते हो डिप्लोमा के, तो आपको कंपनियां वहाँ पे इंटरव्यू लेने के लिए आती है कॉलेज में। अगर आप इंटरव्यू पास होते हो, एप्टीट्यूड टेस्ट, इंटरव्यू, उनको लगता है भाई आ, लेना चाहिए, सिलेक्ट करना चाहिए, तो आपका सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है। आप अगर जॉब करना चाहते हो डिप्लोमा के बाद तो कॉलेज में आप प्लेस होने के यहाँ पर इस कॉलेज में चांसेस है, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो कैसे पैकेजेस में है, मतलब उनको सैलरी कैसे मिली पिछले साल, ये भी देखते हैं। मैक्सिमम पैकेज मिला 4.74 लैक्स पर एनम का, मतलब एक साल में 4.74 लैक्स, तो आप डिवाइड बाय 12 करके पर मंथ निकाल सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद मिनिमम पैकेज है 2.8 और एवरेज आप पकड़ सकते हो यहाँ पे 2 लाख के आसपास आपको यहाँ पर पैकेज मिलता है।
हर एक डिपेंड्स ऑन कंपनी कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन एवरेज दो लाख पैकेज है इस कॉलेज में, ठीक है। तो अगली बात करते हैं Fees Structure का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बच्चे पूछते थे Fees Structure बताओ Government Polytechnic Pune का। तो ओपन के लिए यहाँ पे है नौ हज़ार चार सौ चार सौ चौदह, पिछले साल का ये कट फीस है। यहाँ, यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है as per government notifications fees में कम ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है। तो कम ज़्यादा कितना, हज़ार, डेढ़ हज़ार, पाँच सौ इतना ही होगा, ज़्यादा कम ज़्यादा नहीं होता है, ठीक है। तो एस सी एस टी के लिए सिर्फ अठारह सौ चौंसठ फ़ी है। V J D T N T A caste आप पढ़ सकते हो, तीन हज़ार चार सौ चौदह फ़ी है। E B C E W S के लिए छः हज़ार चार सौ चौदह, ठीक है। I hope fees structure भी आपको क्लियरली समझ में आ गया है। ओके, तो Cut-off तो बहुत बड़ा है, यहाँ पे बहुत बड़ा टेबल बना हुआ है क्योंकि कोर्सेज बहुत सारे अवेलेबल है। तो एक के लिए Cut-off मैं यहाँ पे पढ़ के बताऊंगा आपको, ठीक है। तो पिछली बार जो है कंप्यूटर का सिर्फ बताया था मैंने, इस बार सब सारे ब्रांचेस का मैंने इंक्लूड किया है, IT का भी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं IT का ही पढ़ता हूँ, यहाँ पर IT देख सकते हो आप। ये होम डिस्ट्रिक्ट का मतलब होता है जिन लोगों ने पुणे डिस्ट्रिक्ट से दसवीं किया है उनके लिए ये Cut-off है पूरा, आ, जो भी ऑरेंज कलर में जो भी कलर है उसमें दिख रहा है आपको। और ये अदर देन होम डिस्ट्रिक्ट का जो भी Cut-off है, जो पुणे डिस्ट्रिक्ट से बाहर जिन्होंने दसवीं किया है और इस कॉलेज में आना चाहते हैं उनके लिए Cut-off है, ठीक है। और E W S T A W S का ई ई डब्ल्यू एस मतलब इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन और ट्यूशन फी वेवर सेक्शन, इनके लिए कोई भी डिस्ट्रिक्ट का मैटर नहीं होता, ये स्टेट लेवल पे एडमिशन होता है। तो ये मेरिट जो, मेरिट जो होता है ये दो कैटेगरीज का वो स्टेट लेवल पे होता है, ठीक है। तो IT के लिए मैं समझा देता हूँ कैसे पढ़ना है आपको, बाकी सारे ब्रांचेस का आप खुद पढ़ सकते हो। ओपन के लिए यहाँ पे देख सकते हो, ये पहला कॉलम जो है ओपन के लिए, तो ओपन के लिए IT के लिए है 94, पिछले साल कैप राउंड वन का Cut-off है, मैं बता दूँ आपको पिछले साल का, ठीक है। तो ओपन के लिए 94 पे क्लोज हुआ, एससी को एससी के लिए 88 पे, एसटी के लिए 78, एनटी के लिए 89, ओबीसी के लिए 90। यहाँ पे अदर देन होम डिस्ट्रिक्ट का भी पढ़ सकते हो, ओपन के लिए 96, एससी के लिए 93, एसटी के लिए 83, एनटी के लिए 94 और ओबीसी के लिए 96। ईडब्ल्यूएस और टीएफडब्ल्यूएस का दे सकते हो 96 और 98 पॉइंट समथिंग, मतलब 99 तक Cut-off है इस कॉलेज के लिए। इसलिए ज़्यादा Cut-off है क्योंकि सब सारे के सारे बच्चे यहाँ पे एडमिशन लेना चाहते हैं, बराबर। ये मोस्ट वांटेड, मैंने पहले ही बोला, बहुत मोस्ट वांटेड ये कॉलेज है, इसलिए यहाँ पे सारे लोग एडमिशन लेना चाहते हैं, तो इसलिए यहाँ इसका Cut-off ऑफकोर्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो देख सकते हो आप होम कैटेगरी के लिए 94 है IT के लिए और यहाँ पे 96 है, तो सबसे महाराष्ट्र का टॉप का कॉलेज है, इसलिए यहाँ पर Cut-off बहुत ज़्यादा रहता है। और मैं आपको बताऊँ, ये नीचे जो मेटलर्जिकल और ड्रेस डिज़ाइन के लिए ये स्टेट लेवल जो मैंने लिखा है, इसका मतलब होता है इसके लिए भी home district other than home district ऐसा कुछ नहीं होता, इनका मेरिट भी स्टेट लेवल पे ही होता है, ठीक है। इनके लिए home district other than home district कुछ नहीं होता। ये दो कोर्सेज के लिए बात कर रहा हूँ सिर्फ, ठीक है।
ओके, आई होप आपको cut off भी समझ में आ गया है आ, पूरी तरीके से, ठीक है। और इसके बाद यार मैंने एक कॉलेज की ऑथराइज जो वेबसाइट है उसमें से एक मैंने स्क्रीनशॉट लिया है। उन्होंने एक ही पेज में पूरा ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करी है। कुछ मराठी में लिखा है, अगर आप कुछ पढ़ना आता है या समझते हो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो यार, मैंने आपके लिए आ, ये डाउनलोड करके यहाँ पे अटैच कर दिया है, ठीक है। तो आई होप मैंने पूरी तरीके से पूरा डिटेल में बता दिया है इस कॉलेज के बारे में, जितना कि आपको ज़रूरी है एडमिशन लेना है या नहीं लेना है ये डिसीजन लेने के लिए। तो फिर भी कोई पॉइंट मैंने मिस किया हो तो यार कमेंट करना नहीं भूलना है आपको, और चैनल को subscribe ज़रूर करना है, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको share कीजिए, ठीक है। क्योंकि अगर आप share करते हो तो सबकी हेल्प होगी, और वीडियो को लाइक करते हो तो यूट्यूब खुद इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं यार अगले एक और ऐसे वीडियो के साथ।